हेलो, नमस्कार। A very warm good afternoon to all the students and our viewers. एक बार फिर से हम आप सभी के पास आ चुके हैं अपने नए प्रोग्राम को लेकर के। आप सभी को बता दें, आप सभी हमारे साथ जुड़ चुके हैं NCERT के इंटरेक्टिव सेशन में। मैं हूं आपके साथ शिवानी झा और आप सभी इस वक्त हमें देख रहे हैं PMeVIDYA चैनल नंबर 10 पर। इसके साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगी कि इसके अलावा और भी कई माध्यम हैं तमाम जिनसे आप हमसे जुड़ सकते हैं। आप बाद में ये जो हमारा प्रोग्राम अभी आप चैनल पर देख रहे हैं इसको हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल जो कि NCERT official है वहाँ पर आप वीडियो सेक्शन में जा कर के आप ये हमारा सेशन देख सकते हैं। इसके साथ ही आप हमारे और भी यूट्यूब चैनल्स पर हमसे जुड़ सकते हैं जो कि NCERT PM eVidya class 10 है। इसके ज़रिए आप हमसे जुड़ सकते हैं और ये सभी माध्यम थे जो मैंने आपको बताए। इसके साथ ही बच्चों मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि आज जो हम टॉपिक लेकर के आए हैं वो क्लास टेंथ के बच्चों के लिए है और टॉपिक का नाम है Carbon and its Compounds. लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी छोटी सी कि अगर आपको आज के सेशन से जुड़ा हुआ कोई भी लगता है कि सवाल आता है, डाउट या फिर आपके मन में आता है तो आप हमसे सीधा पूछ सकते हैं और जल्दी से पूछ सकते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है double eight double zero double four zero double five nine. इसके साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप चाहें तो अपने डाउट और क्वेरी को हम तक मेल के थ्रू भी पहुंचा सकते हैं। हमारी Mail ID है D T H dot class ten at the rate C I T dot N I C dot in. तो ये मैंने आपको बता दिए दोनों माध्यम जिनसे आप सबसे तेज़ी से हमसे जुड़ सकते हैं और अपने सवालों का जवाब हमसे जान सकते हैं। इसके बाद जैसा कि हर सत्र में हम आपके लिए लेकर के आते हैं एक नए एक्सपर्ट को जो आपसे यहाँ पर जुड़ते हैं और आपके सामने जो टॉपिक रहता है उसको लेकर के चर्चा करते हैं, उस पर हम बातचीत करते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के आज हम अपने एक्सपर्ट का आपसे परिचय करा देते हैं और उनका हम welcome कर लेते हैं। यहाँ पर हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद हैं मिस्टर Sunit Saathi। तो बहुत बहुत welcome है सर आपका हमारे session में।
नमस्कार नमस्कार, thank you, thank you.
इसके साथ ही मैं आप सभी को बताना चाहूँगी कि Sunit sir TGT natural science directorate of education GNCT of Delhi से हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि हमारा टॉपिक क्या रहने वाला है, Carbon and its Compounds. तो सबसे पहले तो मेरा सर से सवाल यही रहने वाला है और I am sure आप लोगों का भी कि सर Carbon and Compounds क्या होते हैं, ये जिसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं।
हाँ देखिए, हमारे नेचर में आ, दो तरह के एलिमेंट्स मोस्टली पाए जाते हैं जिनको हम एक कैटेगरी में बांट देते हैं। एक को हम मेटल्स कहते हैं, एक को हम नॉन मेटल्स कहते हैं। तो Carbon हमारे नेचर में ऑक्सीजन के बाद मिलने वाला एक मोस्ट अबंडेंट जो है एक नॉन मेटल जो मटेरियल होता है और वो कई तरह के ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो है वो बनाता है।
जी।
तो यहाँ पर आगे सर हम आपसे जानना चाहेंगे कि आपने Carbon और Compounds के बारे में तो बता दिया, लेकिन हम ये भी साथ में जानना चाहेंगे कि प्रोडक्ट्स जो हो गए, जो Carbon उसमें रिलेट करते हैं, होते हैं, तो कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स के बारे में बताइए आप।
देखिए, सबसे पहले हम Carbon के बारे में कुछ इसके हमारी जो नेचर है उसमें इसकी एग्जिस्टेंस के बारे में जान लेते हैं। आपको पता है कि हमारे जो यूनिवर्स में जो Carbon है वो फोर्थ अबंडेंट एलिमेंट होता है हाइड्रोजन, हीलियम और ऑक्सीजन के बाद। और हमारी अर्थ क्रस्ट में जो होता है वो फिफ्टींथ मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट होता है। उससे पहले कुछ और नॉन एलिमेंट्स होते हैं, उनके बाद जो है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन्स हैं, सिलिकॉन है, एल्युमिनियम है, इनके बाद जो है Carbon का नंबर आता है। और हमारी ह्यूमन बॉडी या जितने भी कोई लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनमें ऑक्सीजन के बाद जो Carbon है वो सेकंड मोस्ट अबंडेंट जो है वो एलिमेंट होता है। अब देखिए, जैसे यहाँ पे दिखा रहे हैं, हमारे एटमॉस्फेयर में जो Carbon प्रेजेंट होती है वो Carbon डाइऑक्साइड के रूप में होती है। उसकी जो कंसंट्रेशन है वो 0.03% होती है। और हमारी अर्थ है उसकी क्रस्ट में जो Carbon मिलता है उसकी जो वो कई रूप में मिलता है, कई मिनरल्स जैसे कार्बोनेट्स के रूप में, कोल प्रोडक्ट्स के रूप में, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के रूप में, और वो उसकी जो कंसंट्रेशन होती है वो 0.02% होती है। बाकी और लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं जितने भी हमारे अर्थ पे, उनमें ऑर्गेनिक Compounds के रूप में Carbon होता है। और Carbon ऑलवेज मोस्टली जो इसके एलोट्रॉप्स होते हैं जैसे डायमंड और ग्रेफाइट है, फ्लोरिन्स है, वो फ्री स्टेट में जो है एग्जिस्ट करता है। अब जैसा कि आपने पूछा कि बहुत सारे किस तरह के जो Compounds हैं वो फॉर्मेशन जो है जिनमें Carbon इन्वॉल्व होता है, जैसा कि हम स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, बहुत सारे फूड प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे starch, sugar, fats, vitamins, proteins, fuel products होते हैं wood, coal, ethanol, petrol, drugs हैं, बहुत सारे डिसइनफेक्टेंट्स प्रोडक्ट्स हैं, penicillin, quinine, aspirin, sulpha drugs हैं जिनमें Carbon का जो है यूटिलाइज होता है उनकी फॉर्मेशन में। बहुत सारे हाउस होल्ड कमर्शियल आर्टिकल्स होते हैं जैसे पेपर है, सोप है, कॉस्मेटिक्स हैं, बहुत सारे ऑयल प्रोडक्ट्स हैं। उसके बाद बहुत सारे क्लॉथ्स या टेक्सटाइल फैब्रिक्स प्रोडक्ट्स भी होते हैं जिनमें Carbon का जो है इस्तेमाल होता है उनकी कंपोजिशन में, जैसे cotton, wool, silk, linen, rayon, nylon. और बहुत सारे कुछ एक्सप्लोजिव प्रोडक्ट्स भी होते हैं जिनमें Carbon का उनको बनाने में उनका इस्तेमाल होता है, जैसे नाइट्रोग्लिसरीन है, डायनामाइट है, पिक्रिक एसिड है, टीएनटी है। जी
तो यहाँ पर सर आपने प्रोडक्ट्स के बारे में बताया जिसमें हम Carbon के एलिमेंट्स को ईजिली देख सकते हैं, उन्हें पा सकते हैं।
जी
लेकिन अब अगला मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या आप हमें Carbon की बेसिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में और बता सकते हैं बच्चों को?
जी बिल्कुल।
जी।
देखिए, Carbon की कुछ खास बेसिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिनको मोस्टली हम बॉन्डिंग्स किस प्रकार की बनाता है, वो जब दूसरे एटम्स के साथ जब बॉन्ड का शेयर करता है, किस तरह से बनाता है, डिफरेंट काइंड्स ऑफ मॉलिक्यूल्स। एक होता है, एक प्रॉपर्टी होती है उसकी कैटिनेशन, उसकी डिटेल्स में अभी हम आगे आएंगे। और एक थर्ड होता है एक आइसोमरिज्म, और एक सेकंड फोर्थ जो प्रॉपर्टीज़ होती है वो होती है टेट्रावेलेंसी। ये चार बेसिक प्रॉपर्टीज होती हैं स्पेसिफिक Carbon एलिमेंट्स की। इनका हम डिटेल आगे देख लेते हैं। देखिए, Carbon जो है उसका जो एटॉमिक नंबर है वो सिक्स होता है, तो इसकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी वो पहले सेल में दो इलेक्ट्रॉन होंगे और सेकंड सेल में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो जब इसके आउटर शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो ये इसका जो बेसिक फीचर बन जाता है टेट्रावेलेंसी, यानी कि ये इसके चार इलेक्ट्रॉन दूसरे चार किसी Carbon एटम के साथ या किसी और एलिमेंट के एटम के साथ इलेक्ट्रॉन का शेयर करते हैं, कोवलेंट बॉन्ड बनाते हैं और इस तरह से एक डिफरेंट काइंड्स ऑफ Compounds या मॉलिक्यूल्स बनाते हैं। तो ये एक टेट्रावेलेंसी जो है एक फीचर होता है, यानी कि इसकी जिसको हिंदी में हम संयोजकता कहते हैं, इसके आउटर सेल में चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। नाउ इसकी सेकंड एक प्रॉपर्टी होती है कि अब मोस्टली जो एलिमेंट्स होते हैं एटम्स के, उनके जो एटम्स होते हैं वो दूसरे एटम्स, दूसरे एलिमेंट्स के एटम के साथ जब बॉन्ड शेयर करते हैं तो वो मोस्टली आयोनिक बॉन्ड्स बनाते हैं। वो इसलिए बनाते हैं, उसका दो तरीका होता है। वन वे कि वो कैटायंस बनाएं, पॉजिटिव आयंस, वो इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर करके बनाते हैं। दूसरा तरीका है कि वो एनायंस बनाते हैं, नेगेटिव आयंस, वो क्या करते हैं, वो इलेक्ट्रॉन्स को गेन करके बनाते हैं। बट हमारे यहाँ पे Carbon एटम में एक स्पेसिफिक एक ऐसी चीज़ है कि यहाँ पे ना तो बॉन्ड शेयरिंग के लिए या किसी दूसरे एटम के साथ आयोनिक बॉन्ड बनाने के लिए स्पेसिफिक कंडीशंस नहीं है। वो इसलिए नहीं है क्योंकि अगर कैटायंस बनाने के लिए चार इलेक्ट्रॉन्स अगर Carbon का जो एटम है वो लूज करता है तो उसकी वजह से क्या होता है कि एक एटम के अंदर जितने भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसके न्यूक्लियस के अंदर उतने ही नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जैसा कि हमने बताया Carbon के एटम में छः होते हैं और न्यूक्लियस में प्रोटॉन्स भी छः होंगे। अगर वो चार इलेक्ट्रॉन्स शेयर कर देता है कैटायंस यानी पॉजिटिव आयंस बनाने के लिए, तो उसमें जो न्यूक्लियस है उसका, जिसके ऑलरेडी अंदर छः प्रोटॉन्स हैं, उसमें उसको बहुत होल्ड अप जो है उसका मुश्किल हो जाएगा, उसको टेन इलेक्ट्रॉन वो गेन नहीं कर पाएगा। उसके पास छः पहले से हैं, चार और आ जाएंगे। तो इस केसेस में कैटायंस Carbon एटम नहीं बना सकता। सेकंड वे है जो लूज करके। अब लूज में जो ऑलरेडी सिक्स प्रोटॉन के साथ जो हमारा न्यूक्लियस है उसको लूज करने के लिए भी चार इलेक्ट्रॉन्स के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है और वो लूज एनर्जी करने के लिए भी पॉसिबल कंडीशंस Carbon के पास नहीं होती हैं। तो Carbon atom can neither make any kind of cations by losing electrons, can not make nor make any kind of anions by gaining electrons. So in that way what is the way? इसमें Carbon एटम क्या करता है कि अपने जो चार इलेक्ट्रॉन्स हैं वो उनकी बॉन्डिंग जो है वो शेयर करके बनाता है किसी दूसरे एटम्स के साथ। वो जब बॉन्डिंग शेयर करता है, जैसा कि हमने बताया कि उसके आउटर शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो किसी भी दूसरे एटम के एलिमेंट के एटम के साथ वो अपने अपने एक एक बॉन्डिंग को बना के, वो चाहे, अ, सिंगल बॉन्ड के थ्रू हो, डबल बॉन्ड के थ्रू हो या ट्रिपल बॉन्ड के थ्रू हो, उसमें वो बॉन्डिंग शेयर करता है और शेयर करके ही वो different kinds of covalent bonds जो है वो बनाता है और डिफरेंट काइंड्स ऑफ मॉलिक्यूल्स बनाता है। तो ये हो गया हमारा टेट्रावेलेंस। अब जैसे कि मैंने बताया कि टेट्रावेलेंस जो इसकी प्रॉपर्टी है वो शेयरिंग करके बनाता है। अब ये जो शेयरिंग होती है Carbon एटम के एलिमेंट की, वो शेयरिंग जब होती है तो उसमें वो तीन तरह के जो है बॉन्डिंग बनाता है। उस शेयरिंग में एक सिंगल बॉन्ड बन सकता है और जिस सिंगल बॉन्ड से जिस तरह के भी जो Carbon एटम्स बनते हैं जो कोवलेंट बॉन्ड के थ्रू, सिंगल बॉन्ड के थ्रू, उनको हम सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन Compounds कहते हैं। और इसके अलावा जब शेयरिंग टू इलेक्ट्रॉन्स की होती है, दो बॉन्ड बनते हैं, या तीन इलेक्ट्रॉन की होती है, ट्रिपल बॉन्ड बनता है। ये डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड वाले जो हमारे जो, आ, Compounds होते हैं उनको हम नॉन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन Compounds कहते हैं। जैसा कि हमने बताया यहाँ पे एग्जाम्पल्स भी हैं, वी कैन से, आ, जैसे Carbon atoms can form multiple covalent bond, जैसे हमने बताया सिंगल बॉन्ड के साथ, डबल बॉन्ड के साथ एंड ट्रिपल बॉन्ड के साथ। जब सिंगल बॉन्ड के साथ बनता है तो Compounds को एन कहते हैं या जिन ईथेन। जब डबल बॉन्ड की स्ट्रक्चर होती है तो उसको हम इथीन कहेंगे, ईन। और जब ट्रिपल बॉन्ड की स्ट्रक्चर होती है तो उसके लास्ट में फिर जब सुफिक्स होता है वो आइन, उसको हम इथाइन बोल देते हैं। तो इस तरह से हम Carbon Compounds को भी कैटेगरिकली उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं based on the number of bonds, covalent bonds.
यहाँ पर सर हमने, अ, पढ़ा कोवेलेंट बॉन्ड्स के बारे में, तो एक सवाल मैं यहाँ पर आपसे क्वेश्चन करना चाहूँगी that why are covalent bonds have low melting and boiling point, तो ये क्यों?
जी, Carbon एटम्स, जैसा कि हमने बताया, Carbon एटम्स हमेशा दूसरे Carbon एट-, Carbon के एटम के साथ या किसी दूसरे एलिमेंट के एटम के साथ जब बॉन्ड शेयर करते हैं वो हमेशा शेयरिंग के थ्रू ही उनके साथ कोवलेंट जो है बॉन्डिंग बनाते हैं, ना लूजिंग के थ्रू नहीं, गेनिंग के थ्रू नहीं।
जी। ओके। हम्म।
ये जो कोवलेंट बॉन्ड बनता है शेयरिंग के थ्रू, इनकी जो बॉन्ड्स के बीच में जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो काफ़ी कम होता है, जिसकी वजह से ये जो कोवलेंट बॉन्ड्स हैं ये काफ़ी वीक होते हैं और इस weak intermolecular forces of attraction की वजह से ये जो वीक स्ट्रक्चर हो जाता है कोवलेंट बॉन्ड्स का, इसकी वजह से इनको डिस्टेबलाइज करना, इनको तोड़ना थोड़ा आसान हो जाता है और इसलिए इनका जो बॉइलिंग और मेल्टिंग, मेल्टिंग पॉइंट है वो काफ़ी कम होता है।
ओके, अ, तो सर इसके बाद हम नेक्स्ट कौन सा आगे पढ़ने वाले हैं टॉपिक पर?
जी, एक प्रॉपर्टीज़ हमने एक और बताया था Carbon के एटम्स के बारे में, जिसका हमने नाम लिखा था कैटिनेशन।
जी।
इसको हिंदी में हम श्रृंखलन कहते हैं। It's a very specific properties of carbon atom. इसमें क्या होता है कि Carbon जो है वो दूसरे Carbon के एटम के साथ एक बहुत लंबी श्रृंखला बनाता है, एक चेन बनाता है, और जिसकी वजह से जो Carbon Compounds जो है जो बनता है वो एक लार्ज मॉलिक्यूल के रूप में बनता है। और ये जो चेन होती है ये एक सिंपल जो एक, एक सिंपल चेन के रूप में हो सकती है, एक ब्रांच्ड चेन के रूप में हो सकती है और एक क्लोज्ड रिंग्स के रूप में हो सकती है। तो ये जो लार्ज मॉलिक्यूल्स बनाता है Carbon एटम्स और एक लार्ज चेन के रूप में बनाता है, बहुत सारे Carbon एटम जोड़ के बनाता है, इस प्रॉपर्टी को हम कैटिनेशन कहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे स्लाइड्स में देख भी रहे हैं, पहले नॉर्मल ब्यूटेन का हम स्ट्रक्चर देख रहे हैं यहाँ पे लॉन्ग चेन के रूप में, फिर एक ब्रांच चेन के रूप में देख रहे हैं और उसी को हम एक क्लोज रिंग के रूप में देख रहे हैं जिसको हम साइक्लोहेक्सेन्स कहते हैं।
तो यहाँ पर, अ, सर जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि आप बहुत अच्छे तरीके से इसको समझा रहे हैं, तो इसी से जुड़ा हुआ मेरे पास कुछ क्वेश्चंस भी हैं जो बच्चों के भी मन में ज़रूर डाउट आए होंगे और उनके लिए बोर्ड एग्जाम्स में भी काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले, तो कुछ क्यों ना हम उन क्वेश्चंस पर थोड़ा सा डिस्कशन कर लें।
जी। जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो अभी तक बच्चों जो भी आपने पढ़े हैं, जो भी सर ने अभी तक आपको समझाए हैं टॉपिक, उनसे जुड़े हुए कुछ सवाल हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम में भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो चलिए सर से अब हम वो क्वेश्चंस, अ, जो हैं उनके आंसर्स जान लेते हैं। तो जैसा कि सर हमने यहाँ पे पढ़े थे कि नोबल गैस के बारे में, तो सबसे पहले हम ये जानेंगे नोबल गैस होता क्या है।
Okay, actually it's noble gas, not noble gas, it's noble gas configuration.
हम्म।
देखिए हमारे नेचर में जितने भी एलिमेंट्स होते हैं, चाहे वो मेटल हो या नॉन मेटल हो, वो जब भी किसी दूसरे एलिमेंट के एटम के साथ बॉन्ड जो है वो स्ट्रक्चर की फॉर्मेशन करता है एक डिफरेंट काइंड्स ऑफ कंपाउंड्स या मॉलिक्यूल बनाने के लिए, तो उसके आउटर सेल में हमेशा एक, चाहे वो लूजिंग लूज करके बनाए या चाहे शेयर करके बनाए या चाहे गेन करके बनाए, लेकिन आउटर सेल में हमेशा एक ऑक्टेट रूल होता है जिसको हम हिंदी में कहते हैं आठ का आंकड़ा। वो आठ जो है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आठ होने ज़रूरी होते हैं आउटर शेल में, तभी एक एटम एक एलिमेंट का दूसरे एटम दूसरे एलिमेंट के साथ बॉन्डिंग शेयर करता है, बॉन्ड बनाता है और डिफरेंट काइंड्स ऑफ कंपाउंड्स बनाता है। तो ये जो रूल है कि बाहरी जो क्षेत्र में जो बाहरी कक्षा है एटम की, उसमें आठ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होने बहुत ज़रूरी होते हैं, उसको हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के रूप में लेते हैं। और दूसरा, जितने भी नंबर ऑफ एटम्स होते हैं, नंबर एक एटम में किसी एलिमेंट के में जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की एक स्पेसिफिक एक, एक पोजीशन होती है उसकी हर कक्षा में।
जी। जी।
पहली कक्षा में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, मिनिमम दो हो सकते हैं। दूसरी में कितने होने चाहिए, एक टू एन टू का फार्मूला होता है, उसमें मिनिमम हम जो है आठ रख सकते हैं। तो इस तरह से जो नंबर ऑफ फिक्स किए जाते हैं कि किस कक्षा में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, उसको हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के रूप में दर्शाते हैं।
ठीक है, तो सर बच्चों मैं आपको भी कहना चाहूँगी कि यहाँ पर आपको फिर से मैं याद दिला दूँ कि हम क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो डिस्कस कर रहे हैं सर के साथ यहाँ पर, तो आप लोग ये सभी क्वेश्चंस और आंसर्स भी इनके जो सर बता रहे हैं नोट डाउन ज़रूर करें और ध्यान से ज़रूर सुनें।
जी।
तो इसी के साथ मेरा दूसरा क्वेश्चन सर आपसे यही है कि वाई Carbon और covalent compounds are poor conductor of electricity.
देखिए, Carbon जो है, जैसा कि हमने पहले बताया, Carbon एटम्स जो हैं वो जब दूसरे एलिमेंट के एटम के साथ बॉन्ड शेयरिंग करते हैं तो वो कभी भी एनायंस नहीं बनाते।
जी।
क्यों? क्योंकि वो ना तो इलेक्ट्रॉन्स को स्टेबिलिटी जो आउटर शेल में होनी चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक जो ऑक्टेट जो उसको स्टेबिलिटी जो है अचीव करनी है, ना तो वो इलेक्ट्रॉन को गेन करते हैं यानी कि एनायंस नहीं बनाते, ना ही इलेक्ट्रॉन्स को लूज करते हैं यानी कि कैटायंस भी नहीं बनाते। तो वो कैटायंस भी नहीं बनाते हैं, एनायंस भी नहीं बनाते हैं, इस वजह से वो एक आयोनिक बॉन्ड्स अपने बीच में नहीं बनाते हैं दूसरे एटम्स के साथ, कोवलेंट बॉन्ड्स बनाते हैं। और ये due to the absence of these ions क्या होता है कि उनके बीच में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इलेक्ट्रॉन्स फ्री मूवमेंट में स्थापित नहीं हो पाते, और जिसकी वजह से जितने भी कोवलेंट कंपाउंड्स जो होते हैं, जो कोवलेंट बॉन्ड से बनते हैं, यानी कि जो Carbon की शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनते हैं, उसमें वो नॉन कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं हमेशा।
जी सर, बहुत अच्छे से आपने इसका आंसर दिया। अगला सवाल मेरा सर से ये रहने वाला है कि सर अभी हमने बात की थी डायमंड और ग्रेफाइट की, तो ये दोनों ही हैं, ये एलोट्रॉप्स हैं Carbon के, लेकिन फिर भी हम पढ़ते हैं, आपने बताया कि डायमंड जो है वो पुअर और ग्रेफाइट जो है वो गुड कंडक्टर होता है, ऐसा कैसे?
जी। जी। जी जी। अभी देखिए, जैसे हमने अभी बताया कि जितने भी Carbon के द्वारा कोवलेंट बॉन्ड्स फॉर्मेशन जो होता है और जितने भी कंपाउंड्स बनते हैं वो सारे covalent compounds non conductor of electricity होते हैं।
जी। हम्म।
लेकिन एक कंपाउंड, एक आलोट्रोप जो है Carbon का, डायमंड और उसके अलावा जो ग्रेफाइट है वो ऐसा होता है कि वो एक गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। वो क्यों होता है? आ, जो हमारे डायमंड का जो स्ट्रक्चर होता है, जैसे कि हमने बताया Carbon एटम टेट्रावेलेंट है, तो एक Carbon एटम दूसरे Carbon चार Carbon एटम के साथ एक स्ट्रक्चर जो है फॉर्मेशन करता है और एक टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर बनाता है। तो उसमें वहाँ पे जो आउटर शेल में चार इलेक्ट्रॉन हैं Carbon के, वो सारे के सारे इंगेज हो जाते हैं और उसमें फ्री मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स नहीं हो पाता, ना कैटायंस बनते हैं ना एनायंस बनते हैं। बट जहाँ तक ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर है वो भी Carbon से बना हुआ है, बट उसमें आउटर सेल के जो चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो तीन, उनमें से तीन इलेक्ट्रॉन जो हैं वो बाकी Carbon के तीन इलेक्ट्रॉन के साथ इंगेज करके कोवलेंट बॉन्डिंग बनाते हैं और उन चारों में से एक जो इलेक्ट्रॉन है वो फ्री रह जाता है।
हम्म।
और इस तरह से हर Carbon के एटम में एक जो इलेक्ट्रॉन है वो फ्री रहता है और फ्री मूवमेंट करता है और इसकी वजह से वो जो ग्रेफाइट को एक हेक्सागोनल स्ट्रक्चर देता है और इसी की वजह से मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन जो ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, इसी की वजह से जो ग्रेफाइट है वो एक गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बन जाता है।
तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं सर कि जो डायमंड है वो exception, exceptional.
एक exceptional, yes of course, एक अपवाद है, एक एक्सेप्शनल केस है।
हम्म।
जी बिल्कुल।
अच्छा ठीक है सर, तो हम अपने अगले सवाल पर चलते हैं और वो ये है कि what is the versatile nature of carbon? Nature पर बात करें अगर Carbon की।
जैसा कि हमने पहले ही डिस्कस किया है, वर्सेटाइल जो नेचर है, एक दो इंपॉर्टेंट वर्सेटाइल नेचर होते हैं Carbon के।
जी।
एक होता है कैटिनेशन, जिसको हम हिंदी में श्रृंखलन बोलते हैं। एक Carbon एटम दूसरे बहुत सारे अनलिमिटेड Carbon एटम्स के साथ जुड़ता है, कोवलेंट बॉन्डिंग बनाता है और एक लंबी श्रृंखला बनाता है, जिसकी वजह से एक बहुत लार्ज कंपाउंड स्ट्रक्चर की फॉर्मेशन होती है। और वो एक सिंपल चेन के रूप में हो सकता है, एक रिंग के रूप में हो सकता है, एक ब्रांच चेन के रूप में हो सकता है। इस प्रॉपर्टीज़ को जो है एक वर्सेटाइल नेचर होता है Carbon का, जो किसी और एलिमेंट में नहीं होता, नेचर में जो हमारे पाए जाते हैं।
जी।
और इस वर्सेटाइल नेचर को हम जो है प्रॉपर्टी को कैटिनेशन कहते हैं, हिंदी में श्रृंखलन कहते हैं। और दूसरा होता है, जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया है, टेट्रावेलेंसी। इसको हिंदी में हम चतुसंयोजकता कहते हैं। Carbon एटम के बाहरी कक्षा में, बाहरी कक्ष में, बाहरी शेल में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं और वो चारों इलेक्ट्रॉन दूसरे चार एटम के साथ, चाहे वो Carbon के एटम हो या किसी और एलिमेंट के एटम हो, उनके साथ कोवलेंट बॉन्ड बनाता है और डिफरेंट काइंड्स ऑफ सैचुरेटेड और नॉन सैचुरेटेड जो कंपाउंड्स है उनकी फॉर्मेशन करता है।
थैंक यू सर। अब इसी के साथ मेरा आखिरी और एक लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए कि अभी आपने हमें सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड Carbon Compounds के बारे में पढ़ाया था, बच्चों ने भी सुना होगा, तो इसके बीच में आप छोटा सा हमें डिफरेंस बता दीजिए, क्या होता है इन दोनों के बीच डिफरेंस?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी। आ, देखिए, जैसे हमने पहले बताया कि Carbon की एक स्पेसिफिक फीचर होती है टेट्रावेलेंसी।
जी।
ये जब भी किसी दूसरे एलिमेंट के Carbon एटम के साथ कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्मेशन बनाता है तो वो जो कोवेलेंट बॉन्ड बनता है वो डिपेंड करता है कि दूसरे एलिमेंट के एटम के अंदर जो वैलेंसी है वो कितना था। अब उसके बेसिस पे जो कोवेलेंट बॉन्ड बनता है वो सिंगल बॉन्ड भी बन सकता है, डबल बॉन्ड भी बन सकता है और ट्रिपल बॉन्ड भी बन सकता है। जो स्ट्रक्चर, जो मॉलिक्यूल, जो कंपाउंड्स सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड की वजह से बनते हैं उनको सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कहा जाता है, जिनको हम हिंदी में संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। और जो कंपाउंड्स, जो मॉलिक्यूल्स डबल बॉन्ड की वजह से बनते हैं या ट्रिपल बॉन्ड की वजह से बनते हैं उनको हम अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं, जिनको हम हिंदी में असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। और इनमें एक और जो बेसिक जो डिफरेंस है जिनसे हम इनको आइडेंटिफाई भी करते हैं, जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं वो काफ़ी स्टेबल होते हैं। स्टेबल इन द सेंस कि उनमें सिंगल बॉन्ड होता है और उनके बीच में जो strong molecular forces of attraction होता है वो काफ़ी स्टेबल होता है, काफ़ी मजबूत होता है, तो वो रिएक्टिव नहीं होते, वो स्टेबल होते हैं। और जिनमें जो नॉन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स है वो मोस्टली हाईली रिएक्टिव होते हैं as compare to saturated hydrocarbons और अनस्टेबल होते हैं। और उसका कारण ये है कि उनमें डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है कोवलेंट बॉन्ड की, और जितना ज़्यादा बॉन्ड फॉर्मेशन होगा कोवलेंट का उतना ही उनके बीच में जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो काफ़ी वीक होता है, जिसकी वजह से वो कोवलेंट बॉन्ड्स को काफ़ी वीक बना देता है और ये अनस्टेबल हो जाते हैं और हाईली रिएक्टिव हो जाते हैं। तो ये जी।
तो इसको सर हम क्या एग्जाम्पल्स के थ्रू समझ सकते हैं कि सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड Carbon Compounds के बारे में जैसे हम डिफ्रेंशिएट कर रहे थे, तो उसको अगर हम एग्जाम्पल्स के थ्रू समझना चाहें तो यहाँ पर हम स्लाइड्स में भी देखेंगे, जैसा कि सर अभी हमें बताने वाले हैं।
जी।
तो नेक्स्ट स्लाइड पर अपने चलते हैं जहाँ हमने हाइड्रोकार्बन्स पढ़ा था। जी सर।
आ, जितने भी अल्केन्स प्रोडक्ट्स होते हैं जो सिंगल बॉन्डेड होते हैं, जैसे हम कहें कि मीथेन, जिनके नाम के बाद एन आता है, you know methane, butane, ethane, ये सारे के सारे प्रोडक्ट्स हैं वो सैचुरेटेड कंपाउंड्स होते हैं।
जी। hmm hmm. ओके।
और जो डबल बॉन्डेड हैं और ट्रिपल बॉन्डेड हैं, जिनके नाम के बाद जैसे ईथीन या इथाइन, ब्यूटीन या ब्यूटाइन, क्योंकि वो डबल बॉन्डेड हैं और ट्रिपल बॉन्डेड हैं, वो सारे के सारे प्रोडक्ट्स हैं वो एग्जाम्पल्स के तौर पे अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स के रूप में आते हैं।
हम्म। अनसैचुरेटेड में आएँगे।
जी।
ओके, ठीक है सर, बहुत बहुत धन्यवाद। इसके बाद आपको सर लगता है कि इसमें हमें और कुछ क्वेश्चंस ऐड ऑन करने चाहिए या कुछ छोटा सा आप बच्चों को बताना चाहेंगे?
आ, एक और Carbon एटम्स की एक बहुत इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी होती है जिसको हम आइसोमरिज्म कहते हैं।
जी।
ये Carbon के ही Compounds होते हैं, बट इनको काइट्स ये आइसोमर्स होते हैं। क्यों? Compounds having same kind of molecular formula but different structures. जितने भी Carbon से जो Compounds बनते हैं उनका जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है, मॉलिक्यूलर फार्मूले से मतलब है कि उसमें Carbon Compounds कितने हैं और उसमें हाइड्रोजन Compounds कितने हैं, वो उनका नंबर ऑफ Carbon और हाइड्रोजन Compounds जो है वो सेम रहता है, लेकिन उनकी जो स्ट्रक्चर होती है वो डिफरेंट हो जाती है। जैसा कि हम स्क्रीन पे देख पा रहे हैं स्लाइड्स में, नॉर्मल ब्यूटेन है, एक आइसोब्यूटेन्स है, ये दोनों के दोनों आइसोमर्स हैं Carbon ब्यूटेन्स के।
तो यहाँ पर सर ने आप सभी बच्चों को समझाया किस तरीके से हमने यहाँ पर पढ़ा Carbon एंड its Compounds के बारे में, और यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से सर ने समझाया आपको। और हमने यहाँ पर क्वेश्चंस भी आप लोगों के लिए डिस्कस किए जो आपके बोर्ड एग्जाम्स में आने वाले हैं या आ सकते हैं, और इस तरीके के क्वेश्चन जो हर साल आते ही हैं। तो सर यहाँ पर आ, मैं आपका पहले तो धन्यवाद करना चाहूँगी, बहुत बहुत थैंक यू हमारे साथ इस सेशन में जुड़ने के लिए और इतने अच्छे तरीके से ये समझाने के लिए।
Thank you, thank you Shivani ji, thank you.
और बच्चों आप सभी को बताना चाहेंगे कि आज जो हमने Carbon एंड its Compounds पढ़ा है ये चैप्टर, इसका अभी सेकंड पार्ट भी बाकी है जो आपको नेक्स्ट सेशन में सर पढ़ाएंगे, और बाकी के जो आगे के टॉपिक्स हैं वो भी आपसे हम रूबरू कराएंगे। लेकिन अभी के लिए इस सेशन को हम यहीं पर समाप्त करना चाहेंगे और आपके स्क्रीन पर लाइव प्लेट भी दिख रही होगी जो हमारे और प्रोग्राम्स के बारे में आप देख सकते हैं। तो आपको बता दें हम यहाँ पर कि आप साढ़े तीन से चार बजे तक कक्षा टेन के लिए देखेंगे उर्दू का सेशन, और इसके बाद आप चैनल छः और चैनल ग्यारह पर देखेंगे ढाई से चार बजे जो प्रोग्राम हमारा चलता है तो परिचर्चा का, towards self assurance encouraging positive self concept in learners. इसके बाद आप चार से पाँच हमारे साथ जुड़ेंगे चैनल छः से चैनल बारह पर, जिसका विषय रहेगा मानसिक स्वास्थ्य एवं सोशल मीडिया। फिर रोज़ की तरह सहयोग का प्रोग्राम भी आप हमारे साथ देख सकते हैं चैनल छः से चैनल बारह पर, जिसका रहेगा topic building a positive school climate. और लास्ट में हमारा आज का सेशन आप देखेंगे साढ़े पाँच से सवा छः बजे तक स्कूल लीडरशिप एंड डेवलपमेंट, जिसका टॉपिक रहेगा। तो ये मैंने आपको बता दिए हैं कि आप इसके बाद भी हमारे साथ और भी सत्र में जुड़ सकते हैं और भी सेशंस हमारे देख सकते हैं। और साथ ही आज के सत्र में अब फिर यहीं पर हम इसे ख़त्म करना चाहेंगे और आप सभी बच्चों को भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे, हमारे जितने भी व्यूअर्स थे, और आशा है कि आप सभी को आज का ये टॉपिक ज़रूर समझ आया होगा। बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए अगर आपको और भी इस टॉपिक से रिलेटेड चीज़ें जाननी है तो हमारे अगले सेशन में जुड़ना मत भूलिएगा, जब भी हमारा ये सेशन आएगा। तो फिलहाल के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और बाकी सेशंस के लिए आप हमारे चैनल्स जैसे कि NCERT official और हमारे PMeVIDYA के जितने भी चैनल्स हैं उस पर बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।